नरेंद्र मोदी जी।
राहुल गांधी अपने को thank you कहते हैं।
नमस्कार, ABP Ganga पर आपके पसंदीदा शो rajneeti के साथ हाजिर हूं मैं rajkishor. आपके सपनों की सरकार, आपके उम्मीदों की सरकार आज से एक्शन में आ गई है। प्रधानमंत्री मोदी ने सभी मंत्रियों के विभागों का बंटवारा कर दिया है। गृहमंत्रालय इस बार अमित शाह देखेंगे तो राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री बने हैं। अरुण जेटली की जगह निर्मला सीतारमण हैं, जिन्हें अब तक आपने रक्षा मंत्री के तौर पर देखा था। तो विदेश मंत्री एक गैर राजनीतिक शख्स एस जयशंकर को बनाया गया है। ये चारों मंत्री सुरक्षा से जुड़ी कैबिनेट कमेटी में भी रहेंगे। इसके बाद देश के लिए सबसे अहम होती है शिक्षा, जिसका जिम्मा Uttarakhand के पूर्व सीएम रमेश पोखरियाल निशंक को दिया गया है। अमेठी में गांधी परिवार के गढ़ में ही राहुल गांधी को शिकस्त देने वाली स्मृति ईरानी को महिला कल्याण और बाल विकास मंत्रालय दिया गया है। स्मृति ईरानी से पहले मंत्रालय पिछली सरकार में मेनका गांधी के पास था। आज rajneeti के इस शो में हम मोदी के मंत्रिमंडल की मीमांसा करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर कौन सी क्षमताएं थी, क्या उनकी क्या उनके कंसिडरेशंस रहे होंगे। वो एक्सपर्ट से हम जानेंगे कि मंत्रिमंडल हमारे आपके लिए कितना कारगर साबित होगा। जो बदलाव पीएम मोदी ने अपनी दूसरी पारी में किए हैं वो आपके सपनों को किस तरह साकार करेंगे, देश को किस तरह नई ऊंचाइयों पर लेकर जाएंगे।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी
ईश्वर की शपथ लेता हूं कि
मैं विधि द्वारा स्थापित
भारत के संविधान के प्रति
that I will bear true faith and allegiance
to the Constitution of India.
मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा।
मैं संघ के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक
और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा
तथा मैं भय या पक्षपात,
अनुराग या द्वेष के बिना
सभी प्रकार के लोगों के प्रति
संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा।
मैं किरण रिजिजू ईश्वर की शपथ लेता हूं
कि जो विषय संघ के राज्य मंत्री के रूप में
that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons
तब के सिवाय जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में
अपने कर्तव्य के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो।
मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा।
शपथ ग्रहण के 24 घंटे के अंदर ही एक बार फिर मोदी सरकार काम के लिए तैयार है। मंत्रालयों का बंटवारा करने के साथ ही प्रधानमंत्री मोदी ने सुरक्षा से जुड़ी कैबिनेट कमेटी के चारों चेहरों को बदल दिया है। अमित शाह और एस जयशंकर के तौर पर दो नए चेहरे हैं तो राजनाथ सिंह और निर्मला सीतारमण की भूमिकाएँ बदल दी हैं।
मैं अमित अनिल चंद्र शाह ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
अमित शाह मंत्री बने तो उनका सीसीएस में शामिल होना तय था। चर्चा वित्त मंत्रालय की भी थी, लेकिन उन्हें मनचाहा गृह मंत्रालय ही दिया गया।
मैं राजनाथ सिंह ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
पिछली मोदी सरकार में गृह मंत्री रहे राजनाथ सिंह को इस बार रक्षा मंत्री बना दिया गया।
I, Nirmala Sitharaman, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India.
रक्षा मंत्री के तौर पर पिछली मोदी सरकार में काम कर चुकी निर्मला सीतारमण को वित्त मंत्री बनाया गया। पिछली सरकार में ये अहम जिम्मा अरुण जेटली के पास था, जो खराब सेहत की वजह से इस बार चुनाव और सरकार से दूर हैं।
I, Subramaniam Jaishankar, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India.
CCS का चौथा और अहम मंत्रालय विदेश इस बार किसी राजनेता को नहीं बल्कि पूर्व राजनयिक एस जयशंकर को दिया गया है। सीसीएस के बाद इस बार माना जा रहा है कि शिक्षा का क्षेत्र मोदी के एजेंडे में टॉप पर है और मोदी के इस ड्रीम प्रोजेक्ट का जिम्मा दिया गया है Uttarakhand से आने वाले रमेश पोखरियाल निशंक को। निशंक को सरकार का लंबा अनुभव है और वो मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। मोदी मंत्रिमंडल में इस बार भी यूपी का ही जलवा है।
नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
मैं स्मृति जुबिन ईरानी।
संतोष कुमार गंगवार।
राजनाथ सिंह। मैं जनरल विजय कुमार सिंह सेवानिवृत्त।
डॉक्टर संजीव कुमार बालियान।
नई मोदी सरकार में खुद पीएम मोदी और राजनाथ सिंह को लेकर यूपी के कुल नौ मंत्री शामिल किए गए हैं, जिनमें स्मृति ईरानी को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, महेंद्र नाथ पांडे को कौशल विकास मंत्रालय, संतोष गंगवार को श्रम एवं रोजगार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, जनरल वीके सिंह को सड़क परिवहन राज्य मंत्री, साध्वी निरंजन ज्योति को ग्रामीण विकास राज्य मंत्री, हरदीप पुरी को शहरी विकास राज्य मंत्री, संजीव बालियान को पशुपालन राज्य मंत्री बनाया गया है। यूपी में तो खुद पीएम मोदी का करिश्मा और योगी सरकार के कामों का नतीजा सामने आया है, लेकिन सवाल अब नए मंत्रिमंडल और उसके कामों को लेकर है। जिस तरह सुरक्षा से जुड़े मामलों में अमित शाह को गृह और राजनाथ को रक्षा मंत्रालय दिया गया है, क्या मोदी का ये प्रयोग ज्यादा कारगर होगा? इसी तरह क्या निर्मला सीतारमण बतौर वित्त मंत्री अरुण जेटली जैसे कुशल साबित होंगी? मंत्रियों की फेरबदल से क्या सीसीएस और मजबूत होगी? सवाल एक ये भी कि क्या निशंक के सहारे मोदी शिक्षा क्षेत्र को नई ऊंचाई दे पाएंगे? Bureau report, ABP Ganga.
आपने देखा किस तरीके से मंत्रिमंडल में कार्यों का वितरण किया गया है। आखिर इसके पीछे नरेंद्र मोदी की क्या मंशा रही होगी, क्या उनके दिमाग में रही होंगी चीज़ें जब वो जिम्मेदारी बांट रहे होंगे? इन्हीं सब विषयों पर चर्चा करने के लिए हमारे पास एक खास पैनल है। हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में प्रदीप कौशल जी हैं, इंडियन एक्सप्रेस से असिस्टेंट एडिटर हैं, नेस्तुरा हेब्बार हैं, पॉलिटिकल एडिटर हिंदू की हैं, शलभ मणि त्रिपाठी हैं, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के, और राजकेश्वर सिंह हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो लखनऊ से हमारे साथ जुड़ेंगे। पहला सवाल प्रदीप जी मैं आपसे ही लूंगा। आपने देखा किस तरीके से सारा बंटवारा हुआ है, खासतौर से जो सीसीएस की अगर हम बात करें तो सीसीएस में उन्होंने एक तरीके से पूरा अदला बदली कर दी। दो चेहरे तो थे नहीं, सुषमा स्वराज जी और अरुण जेटली जी, इन दोनों लोगों को सेहत के कारणों से दोनों लोग नहीं हैं यहाँ पर, लेकिन राजनाथ सिंह गृह मंत्री थे, वो रक्षा में चले गए, और जिस तरीके से निर्मला सीतारमन रक्षा मंत्री थी उनको वित्त में लेकर आए। तो क्या उनके दिमाग में प्रधानमंत्री मोदी के रहा होगा इस परिवर्तन के पीछे?
देखिए, कुछ तो इसमें आप स्थायित्व देख सकते हैं। दो पुराने चेहरे मौजूद हैं, भूमिकाएं अलग हैं जैसे आपने उल्लेख किया, और फिर नए हैं अमित शाह, उनके पास पुराना अनुभव है, गुजरात में वो गृह राज्य मंत्री रह चुके हैं और केंद्र में आकर के, केंद्रीय राजनीति में आकर के वो भाजपा अध्यक्ष के नाते उन्होंने बड़ा विस्तृत अनुभव अर्जित किया है, पूरे देश को जाना है, समझा है। राज ये जो गृह मंत्रालय है, ये थोड़ा इसका जो काम है वो राजनीतिक प्रबंधन का भी रहता है।
जी।
तो कश्मीर की चुनौती रहती है किसी भी गृह मंत्री के लिए सामने, नक्सली हिंसा उसकी चुनौती निरंतर बनी रहती है।
जी।
सीमांत क्षेत्र जो हैं, अर्धसैनिक बल गृह मंत्रालय के भीतर ही आते हैं, तो सीमांत क्षेत्रों की अपनी समस्याएं हैं, वहाँ बड़ी चौकसी की आवश्यकता रहती है। तो कुल मिलाकर के जो राजनीतिक प्रबंधन है उसके लिए अमित शाह जी के पास पर्याप्त विस्तृत अनुभव है, मुझे लगता है कि उसको ध्यान में रखा गया है।
जी।
और राजनाथ सिंह जी को अपने रुतबे के अनुरूप पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं, वो Uttar Pradesh जैसे महत्वपूर्ण राज्य के, तो उनके कद के अनुसार उनको रक्षा मंत्रालय दिया गया है। नितिन गडकरी हालांकि तीसरे पायदान पे हैं, लेकिन तीसरा या तकनीकी तौर पे चौथा कहा जाएगा प्रधानमंत्री के बाद।
जी। जी, प्रधानमंत्री पर, लेकिन सीसीएस में भले ना हो लेकिन वरिष्ठता में वो तीसरे नंबर पर आ रहे हैं।
जी हाँ, सी हाँ, जी,
राजनाथ सिंह और अमित शाह के बाद नितिन गडकरी ने शपथ ली थी। जी।
नितिन गडकरी आ रहे हैं, पर उनके विभाग, उनका जो कार्य है मंत्री के तौर पर, उसको सब लोगों ने बहुत सराहा है।
जी।
तो उसके चलते हुए उनकी वरिष्ठता को ध्यान रखते हुए उनको काफ़ी आगे रखा गया है क्रम में।
जी।
लेकिन निर्मला जी पहले भाजपा की प्रवक्ता रह चुकी हैं, पार्टी के संगठन में उनका महत्वपूर्ण योगदान है और उनके पास वाणिज्य मंत्रालय का अनुभव है पहले से।
जी। जी।
जब अरुण जी वित्त मंत्री थे, उस समय निर्मला सीतारमन वाणिज्य मंत्री रहीं, उनको अंतर्राष्ट्रीय राजनीति rajneeti जो वित्त के इर्द गिर्द घूमती है, व्यापार के इर्द गिर्द घूमती है, उसका बड़ा विस्तृत अनुभव है।
जी। जी।
तो कुल मिलाकर के जो नया नया सीसीएस बना है, मुझे लगता है कि चूँकि नया मंत्रिमंडल है उसमें कुछ नया तो रहना ही चाहिए।
जी। जी।
तो <laughs> तो कुल मिलाकर के आ, मुझे लगता है कि काफ़ी प्रतिभाशाली लोग इसमें रहेंगे।
चलिए निस्तुला, मैं अब आपके पास आऊंगा, क्योंकि जिस तरीके से माना जा रहा था कि राहुल गांधी को परास्त करके स्मृति ईरानी, देखिए इस पूरे चुनाव का सबसे बड़ा उलटफेर तो स्मृति ईरानी ने करके दिखाया था, लेकिन महिला बाल एवं विकास मंत्रालय, कोई भी मंत्रालय छोटा बड़ा नहीं होता काम के लिहाज से, लेकिन रुतबे के लिहाज से हम चाहे पत्रकार हों चाहे राजनीतिक लोग हों, उसका आकलन जरूर करते हैं। और ऐसी खबरें भी आ रही थी कि शायद बहुत ज़्यादा संतुष्ट भी वो नहीं है। और सीसीएस में पिछली बार दो महिलाएं थीं, सुषमा स्वराज थीं और निर्मला सीतारमन को भी बाद में लाया गया था। तो क्या स्मृति ईरानी को जिस तरीके से विजय मिली थी, आपको लगता है कि उनके साथ न्याय हुआ?
नहीं, मुझे नहीं लगता है कि बहुत कुछ न्याय हुआ है उनके साथ, क्योंकि वो जो पहले टेक्सटाइल मिनिस्ट्री देखती थी वो विभाग अभी भी उनके पास है।
जी।
उसमें यस एम्प्लॉयमेंट सेंट्रिक मिनिस्ट्री है, लेकिन डब्ल्यूसीडी जो महिला और बाल विकास मंत्रालय है उसका स्टेडिली और प्रोग्रेसिवली बजट कम होता जा रहा है।
जी।
और पिछली जो मंत्री थी मनेका गांधी, इस बात पे बड़, बड़ी बार वित्त मंत्रालय के साथ लोहा ले चुकी थी।
जी।
सो, अगर स्मृति ईरानी इतनी बड़ी जीत दर्ज करने के बाद बहुत ज़्यादा संतुष्ट नहीं है तो उनको ब्लेम कोई नहीं कर सकता।
जी। और निस्तुला, साथ में एक सवाल और, निर्मला सीतारमन रक्षा मंत्री थी, उनको वित्त मंत्रालय में लाने के पीछे क्या सिर्फ एक यही वजह थी कि सीसीएस में शायद अगर कोई महिला ना होती तो पिछली बार दो महिलाएं थीं, तो नरेंद्र मोदी का जो फार्मूला है कि महिलाओं का थोड़ा सा उत्थान, महिला सशक्तिकरण की जो वो बात करते हैं, एक तो उस पर सवाल उठता, या जो उनका आर्थिक अनुभव था, चूंकि वो अरुण जेटली के साथ कॉमर्स मिनिस्टर भी रह चुकी थी, तो शायद अरुण जेटली के साथ काम करने का जो उनका अनुभव था वो भी शायद उनके पक्ष में गया।
जी। जी। मुझे लगता है अनुभव का काम है, क्योंकि ये आ, क्योंकि सुषमा जी ने ऑप्ट आउट किया गवर्नमेंट में का पार्ट होने से, तो निर्मला जी ही वही एक महिला है जो पिछले सीसीएस में भी थी और इसमें भी हैं, तो कुछ कंटिन्यूटी को जारी रखने के लिए प्रधानमंत्री ने ये डिसीजन लिया होगा। दूसरा, उनका इंटरनेशनल ट्रेड पे खासा रिसर्च है, उन्होंने अपनी पीएचडी सबमिट नहीं की थी, लेकिन रिसर्च वर्क सारा उनका गैट अग्रीमेंट के ऊपर था और जेएनयू से वो पढ़ी हुई हैं।
जी।
उसके बाद उन्होंने कॉमर्स मिनिस्ट्री का पदभार उठाया। जब कॉमर्स मिनिस्टर बनी थी शुरू शुरू में, rajkishor शायद आपको याद नहीं होगा, तो डब्ल्यूटीओ की एक मिनिस्टीरियल मीटिंग में जाके उन्होंने पिछले गवर्नमेंट का जो फूड ग्रेन्स का स्टोरेज और मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ऊपर जो अग्रीमेंट हुआ था उसको उल्टा दिया था और बोला था कि हम लोग अपने डिसीजंस अपने हिसाब से लेंगे।
जी। जी। बिल्कुल।
ये पॉलिटिकली बहुत बोल्ड चीज़ थी और प्राइम मिनिस्टर पूरी तरह उनको बैक कर रहे थे इस पर।
हम्म।
तो शुरू से ही वो प्राइम मिनिस्टर के ट्रस्ट सर्कल में रही हैं पॉलिसी वगैरह को लेकर, और मुझे लगता है इसीलिए उनको ये फाइनेंस मिनिस्ट्री का पदभार दिया गया है।
जी। ठीक है निस्तुला, आपने महत्वपूर्ण बात की। अब मैं शलभ मणि जी आपके पास आऊंगा। मैं आपसे जानना चाहूंगा कि महेंद्र नाथ पांडे आपके प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष, उनको पहले मंत्री थे, मंत्री से वो लेकर उनको आया गया, फिर से प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, चुनाव के नतीजे आ गए तो शिव प्रताप शुक्ला और डॉक्टर महेश शर्मा की जगह उनको लेकर आया गया। तो ये सिर्फ क्षमताओं के आधार पर है या चूंकि ब्राह्मण चेहरा थे वो, इसलिए ब्राह्मण के आधार पर महेश शर्मा को हटाया गया था, शिव प्रताप शुक्ला को जगह नहीं मिली है, तो इसलिए सिर्फ उनको दे दिया है? क्योंकि जब एक बार वो मंत्री थे और अध्यक्ष उनको बनाया गया था तो ये कुछ समझ में नहीं आया वापस उनको सरकार में लाने के पीछे क्या मंशा हो सकती है।
नहीं देखिए, महेंद्र पांडे जी प्रदेश अध्यक्ष थे और Uttar Pradesh में जो प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी ने किया है, मुझे लगता है कि उसके बाद बहुत कुछ समझने की आवश्यकता नहीं है। rajkishor जी, आप तो बहुत ही परिपक्व, बहुत मजे हुए पत्रकार हैं।
जी।
इतना शानदार प्रदर्शन रहा है Uttar Pradesh में और निश्चित तौर पर एक व्यक्ति की क्षमता के आधार पर, उनकी, उनके अनुभव के आधार पर कहीं संगठन में उनका इस्तेमाल होता है, कहीं उनका इस्तेमाल सरकार में होता है। निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री जी ने जो टीम बनाई है वो ऊर्जा से ओतप्रोत एक बहुत ही शानदार, एक बहुत ही अनुभव वाली टीम है। और मुझे लगता है कि जो संकल्प है प्रधानमंत्री जी का और जो बार बार उन्होंने कहा कि जाति मुक्त भारत, क्षेत्र मुक्त भारत, मतलब जातिवाद और क्षेत्रवाद और तमाम जो वाद हैं उनसे उठकर अगर आप देखेंगे तो आपको ये नजर आएगा कि एक बहुत ही परिपूर्ण टीम है और जनता की सेवा के लिए तैयार है। अगले पाँच साल का जो लक्ष्य है प्रधानमंत्री जी का कि किसी भी तरीके से जो जनता ने अपेक्षा की है, जो जिस तरह का प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी ने किया और जिस तरह का आशीर्वाद पूरे देश भर से भारतीय जनता पार्टी को मिला है, तो निश्चित तौर पे हम इस बात को समझते हैं कि हमारी जवाबदेही भी है, हमारी जिम्मेदारी भी है और हमारी चुनौती भी है।
जी।
और इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने जो टीम बनाई है उसमें चुन चुन कर ऐसे लोगों को रखा है और मुझे लगता है कि निश्चित तौर पर ये शानदार प्रदर्शन करेगी ये टीम।
नहीं नहीं शलभ जी, नहीं शलभ जी, ये सवाल मुझे इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं क्योंकि कौशल विकास मंत्रालय, प्रधानमंत्री जब पहली बार, नरेंद्र मोदी ने जब पहली बार प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली थी तो उन्होंने कहा था कि नौकरी करने वाले नहीं, रोजगारों का सृजन करने वाले युवा चाहिए। उसके लिए उन्होंने स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री एक पूरी बना दी थी और ये उनके दिल के बहुत करीब थी। लेकिन इसके साथ पता नहीं क्या जिंक्स रहा, पहले राजीव प्रताप रूडी लाए गए, राजीव प्रताप रूडी के समय में अच्छी चीजें तो सामने कम आई और उनको हटाना पड़ गया तमाम विवादों की वजह से। बाद में धर्मेंद्र प्रधान उसके बने, तो धर्मेंद्र प्रधान की जो पहली प्राथमिकता थी उनके पास high profile ministry petroleum ministry होती थी, वहां होती थी। स्किल डेवलपमेंट पे ऐसा कुछ नहीं हो पाया। महेंद्र नाथ पांडे के पास पहले वो मंत्री थे, एमओएस थे, इस बार उनको स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर दिया गया। तो आखिर उनकी कौन सी क्षमता आपके हिसाब से देखी गई होगी कि वो लोगों की प्रतिभा का विकास कर पाएंगे और रोजगार, मतलब नौकरी करने वालों से रोजगार देने वाली पीढ़ी तैयार कर पाएंगे?
नहीं, निश्चित रूप से रूप से क्षमता देख के ही उनको ये जिम्मेदारी दी गई होगी। और आदरणीय महेंद्र नाथ पांडे जी को लेकर मुझे लगता है कि उनको कोई किसी बात को साबित करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही अनुभवी हैं, बहुत ही एक आम कार्यकर्ता के तौर पे उन्होंने अपना राजनीतिक सफ़र शुरू किया है। और आपको पता है कि तमाम जो उपलब्धियां उनके उनके हिस्से आई हैं, मुगलसराय स्टेशन को लेकर एक लंबी लड़ाई उन्होंने लड़ी थी। तो निश्चित तौर पर जो मंत्रालय मिला है, प्रधानमंत्री जी ने उन पर जो भरोसा जताया, हम ये मानकर चलते हैं और ये विश्वास हमारा है कि प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर जिस तरह उन्होंने अपनी भूमिका का एक सफल निर्वहन किया Uttar Pradesh में, उसके पहले भी एमओएस के तौर पर जो एक सफल अपनी भूमिका का निर्वहन किया है, प्रधानमंत्री जी ने भरोसा जताया तो निश्चित तौर पर उसके शानदार परिणाम देखने को मिलेंगे।
जी।
और rajkishor जी, पिछले पाँच सालों में बहुत कुछ हुआ है। हाँ, कुछ चीज़ें छूटी होंगी, आप निश्चित तौर पर आप समीक्षा कर रहे हैं तो आपकी बात को भी मैं, मैं ये नहीं कह सकता कि आप नहीं सही नहीं कह रहे।
जी।
कुछ चीज़ें अगर छूटी हैं तो निश्चित तौर पर उनको भी पूरा करने की जिम्मेदारी सरकार ने उठाई है और महेंद्र नाथ पांडे जी उस जिम्मेदारी को जरूर पूरा करेंगे।
बिल्कुल। चलिए, आपके आशावाद को हमारा सलाम है, हमारी शुभकामनाएं हैं। लेकिन राजकेश्वर सिंह जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। राजकेश्वर जी, Uttar Pradesh को तो आपने बहुत करीब से देखा है, तो मैं Uttar Pradesh पे ही पहले आपसे सवाल पूछना चाहूंगा। पहला तो Uttar Pradesh और बल्कि जो वृहद Uttar Pradesh होता था Uttarakhand भी उसके साथ में लेता हूँ। रमेश पोखरियाल निशंक Uttarakhand को पिछली बार कोई प्रतिनिधित्व कैबिनेट में नहीं मिला, मतलब कैबिनेट में राज्य मंत्री के तौर पे मिला था, लेकिन कैबिनेट मिनिस्टर नहीं मिला था। इस बार कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो प्रायोरिटी है, इंफ्रास्ट्रक्चर में पिछली सरकार में बहुत काम हुआ, विदेश नीति पे काम हुआ, डिलीवरी पे गरीबों को बहुत ज़्यादा काम हुआ, लेकिन शिक्षा एक ऐसा क्षेत्र था जो अछूता रह गया, चूंकि मानव संसाधन विकास मंत्रालय आपने लंबे समय तक कवर किया है मेरे साथ, इसलिए मैं आपसे जानना चाहता हूं रमेश पोखरियाल निशंक में क्या खूबी देखी गई होगी और उनके आने से क्या फर्क पड़ने वाला है?
rajkishor जी, इसको मैं इस रूप में लेता हूँ कि रमेश पोखरियाल निशंक Uttar Pradesh में भी मंत्री थे, Uttarakhand में मुख्यमंत्री थे, और आप याद करिए उस दौर को जब मुरली मनोहर जोशी जी एचआरडी मिनिस्टर होते थे तो उन्होंने एजुकेशन में कुछ चीज़ें की थी जो congress रिजीम से चली आ रही थी, उसको बदला था।
जी।
और उनके जाने के बाद अर्जुन सिंह जब आए तो अर्जुन सिंह ने उसको पलट दिया एकदम से, एक अलग सेटअप खड़ा कर दिया।
जी।
जिस बात को अभी आपने पॉइंट आउट किया कि पिछली सरकार में बहुत कुछ खास एजुकेशन के क्षेत्र में सरकार नहीं कर पाई थी, मुझे लगता है कि आप भी इससे सहमत होंगे कि पिछली सरकार भी बहुत कुछ जो भी मिनिस्टर होता था वो जो भी करता था अपनी मिनिस्ट्री में, उस पर कहीं न कहीं प्रधानमंत्री कार्यालय की निगरानी और छाया रहती थी।
जी। जी।
तो रमेश पोखरियाल निशंक से जो भी काम सरकार लेना चाहती है एजुकेशन के सेक्टर में, क्योंकि एजुकेशन के सेक्टर में जो कुछ भी होता है उसका बहुत दूरगामी परिणाम होता है और देर तक असर करता है।
जी।
तो मुझे लगता है कि वो सारा काम जो सरकार चाहती है कि हमें एजुकेशन में क्या करना है, उसे करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। एक बात तो ये मुझे लगता है कि उसमें कोई दिक्कत नहीं है उनको लाने पर।
जी।
उनका अनुभव है Uttar Pradesh में मंत्री के रूप में, Uttarakhand में मुख्यमंत्री के रूप में, और सरकार जो चाहती है उसको पूरा कर सकते हैं।
जी।
थोड़ी रोशनी मैं Uttar Pradesh पर भी डालना चाहूँगा कि Uttar Pradesh के मामले में जितने लोगों को प्रधानमंत्री जी ने चयन किया है, मुझे लगता है बहुत परफेक्ट चयन है पूरब से पश्चिम तक, और सभी लोगों का उसमें भागीदारी है।
जी। हम्म। जी।
थोड़ा सा दिमाग में आता है कि एक दौर में आज से 10-20 साल पहले इस पार्टी पर लेबल लगा रहता था कि दो तीन जातियों की पार्टी है, दो तीन वर्ग की पार्टी है।
जी। जी। बिल्कुल।
आज उसमें आप पूरा मंत्रिमंडल उठा के देखें तो कौन सा वर्ग उसमें नहीं है, सारे लोग हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है बहुत कसा हुआ है और कुछ मंत्री Uttar Pradesh से ड्राप भी हुए हैं।
जी।
तो मुझे लगता है प्रधानमंत्री का पाँच साल का अनुभव जो था वो उनको उस तरफ ले गया कि हम अब ऐसे बनाएंगे, हमें जिसके रखना है, जो काम लेना है। तो मुझे लगता है कि उन्होंने बहुत सोच समझ के ये कदम उठाया है इसमें।
जी। ठीक है rajkishor जी, बात सही है। शिक्षा की आपने बात की तो निश्चित तौर पर निशंक शिक्षक भी रहे हैं और साहित्य सृजन भी करते हैं, मंत्री भी रहे हैं। अभी हम चर्चा शुरू होने से पहले प्रदीप जी स्टूडियो में थे, उनसे चर्चा भी कर रहे थे कि उनके आखिरी कार्यक्रम में अटल बिहारी वाजपेयी ने एक बार उनकी चुटकी भी ली थी और कहा था कि मेरे हाथ में उनके विभागों की एक सूची है और दूसरे हाथ में उनकी रचनाओं की सूची है, तो समझ में नहीं आता कि वजन किसका ज़्यादा है। तो अब देखना होगा कि उनका जो साहित्य सृजन और जो उनका शिक्षक का अनुभव है वो शायद सरस्वती शिशु मंदिर में हरिद्वार के ऊपर थे, वो थे। चलिए अब मैं चर्चा को आगे बढ़ाता हूँ, अब मैं फिर आता हूँ सीसीएस की तरफ। और अमित शाह और राजनाथ सिंह, अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बाद ये दो सबसे बड़े चेहरे। प्रदीप जी, क्या इसके पीछे मतलब अमित शाह को, चूंकि राजनाथ सिंह के पास गृह मंत्री के तौर पे अच्छा खासा अनुभव हो चुका था, पांच साल अगर देखा जाए तो नक्सलवाद और कश्मीर पे अच्छा खासा काम हुआ था, और अमित शाह के पास बतौर गृह मंत्री गुजरात की जिम्मेदारी थी, वो उनके पास माना जा रहा था कि वो वित्त मंत्रालय भी ले सकते हैं, इस तरीके की भी चर्चाएं चल रही थी और वो अध्यक्ष थे भी, तो उनको सरकार में आखिर लाने की जरूरत क्यों पड़ी? क्या अरुण जेटली और सुषमा स्वराज का के जाने से एक रिक्तता आ रही थी, उस शून्य को पूरा करने के लिए आए, या एक सोची समझी एक रणनीति थी कि जिस तरीके से पहले अध्यक्ष और प्रधानमंत्री ने मिलकर पार्टी और संगठन को चलाया, उसमें कहीं ये खतरा तो नहीं आएगा कि पार्टी पीछे हो जाए और जो संगठन, जो bjp राजग वन की जो समस्या थी कि संगठन पीछे चला गया था और सरकार उस पर हावी हो गई थी, तो ये खतरा आपको नहीं लगता है कि हो जाएगा अमित शाह की इधर आ जाने से?
आ, मुझे ऐसा नहीं लगता, क्योंकि संगठन जो है उसका जो मुख्यालय है प्रधानमंत्री के निवास से कितने किलोमीटर है, कोई विशेष दूर नहीं है।
<laughs> जी।
तो दूसरा, दोनों जो शीर्ष पुरुष हैं भाजपा के, प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह जी, दोनों में इतनी कार्यक्षमता है कि वो संगठन को भी साथ-साथ दिशा देते रहें, संभालते रहें।
हम्म। जी।
जहाँ तक रोज़मर्रा का काम है वो ठीक है, नए अध्यक्ष आएंगे तो वो संभाल सकते हैं, हो सकता है कार्यकारी अध्यक्ष का पद सृजित कर लिया जाए और अमित शाह के पास पूरा प्रभार बना रहे। अभी ये सब जिज्ञासा का विषय है, लेकिन मुझे लगता नहीं कि उसकी संगठन की किसी प्रकार से अनदेखी होगी।
जी। जी।
जहाँ तक अमित शाह जी के गृहमंत्री बनने के लाभ का प्रश्न है, मुझे लगता है अब नई सरकार बन गई है तो जो एक सरकार जो अपना कार्यकाल समाप्त करने की तरफ बढ़ रही होती है तो उसके साथ एक अनिश्चितता जुड़ जाती है।
जी।
बहुत से विषय इसलिए टाल दिए जाते हैं कि चुनाव के बाद देखेंगे।
जी।
मुझे लगता है कश्मीर उनमें से एक विषय है।
जी।
वहाँ पिछली सरकार जो है वो चली गई, नया चुनाव करवाना है वहाँ पे राज्य का वो बहुत बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य है, वहाँ पूरी व्यवस्था करनी पड़ेगी। और जो राजनीतिक कर्म में शामिल दल हैं, वहाँ के क्षेत्रीय दल हैं, उनको भी साथ लेना पड़ेगा कम से कम चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने के लिए।
जी। जी।
दूसरा, पाकिस्तान के साथ अब ये मालूम नहीं है वार्ता पुनः शुरू होगी या नहीं होगी, होगी तो कब होगी, लेकिन कुल मिलाकर के कश्मीर को दोबारा से साधने की आवश्यकता है, क्योंकि बहुत सारे विषय हैं कश्मीर से संबंधित जो अभी टले हुए थे, लेकिन उनको देखने की आवश्यकता होगी।
जी। जी।
अमित शाह जी के पास पर्याप्त अनुभव है और दूसरा बड़ी निर्णायक उनकी हमेशा जिसे कहें कि दृष्टि रहती है, तो बहुत सारे विषय सुलझाने बाकी हैं।
जी। वो अडिग फैसलों के लिए जाने जाते हैं।
बिल्कुल, तो उसके लिए बड़ा दृढ़ निश्चयी व्यक्तित्व चाहिए।
जी।
तो कुल मिलाकर के उसको साधना है। और उत्तर पूर्व में जो नागरिकता से जुड़े हुए विषय हैं उनको भी दोबारा से देखने की आवश्यकता है।
जी।
निर्णय कठिन है लेकिन करने पड़ेंगे। तो ऐसा लगता है मुझे कि जो अनुभव और जो स्वभावगत जो अमित शाह जी के गुण हैं उनका सदुपयोग इस मंत्रालय में हो पाएगा।
जी। जी।
यहाँ मैं एक सिर्फ विषय रह गया था निशंक जी से संबंधित।
जी। जी, जी।
मुझे लगता है कि आ, कुछ आ, जो मंत्री बनाए गए हैं, विशेषकर दो मंत्री, वो जातिगत संतुलन साधने के लिए भी बनाए गए हैं।
जी। बिल्कुल, क्षेत्रीय भी।
निशंक जी बिल्कुल, तो जैसे Uttarakhand में मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत राजपूत समाज से आते हैं, तो दूसरा प्रमुख आ, समाज ब्राह्मणों का है, तो निशंक जी को ऊपर केंद्र में कैबिनेट स्तर का मंत्री बना के वो संतुलन किया गया है।
जी। जी।
और झारखंड में जो मुख्यमंत्री हैं वो पिछड़ा समाज से हैं रघुवर दास जी, वहाँ से आदिवासी समाज के अर्जुन मुंडा जी को लिया गया है।
जी। रघुवर दास। जी।
झारखंड में चुनाव आ रहे हैं, इस संतुलन की बड़ी आवश्यकता थी और बहुत अच्छा संदेश इससे जो आदिवासी समाज के लोग हैं उनको जाएगा।
जी। ठीक है, फिलहाल वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद लौट के आऊँगा, मैं निस्तुला के पास जाऊँगा, लेकिन अभी हम जो तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं ये मोदी सरकार की पहली कैबिनेट की मीटिंग होने जा रही थी। कहीं मत जाइएगा, चर्चा लगातार जारी है ABP Ganga पर।
राहुल गांधी अपने को हिंदू कह रहे हैं।
ब्रेक पे जाने से पहले मैंने कहा था कि मैं निस्तुला हेब्बार के पास जाऊंगा, उनसे सवाल लूंगा। निस्तुला, मेरा सवाल जो प्रदीप जी से मैंने पूछा था वही उसी का एक्सटेंशन है। राजनाथ सिंह जब आंतरिक सुरक्षा मंत्री थे, जब आंतरिक सुरक्षा मंत्री थे तो उस समय मतलब गृह मंत्री के तौर पे वो लगातार कहते थे कि अगर सीमा पार से गोली का जवाब, एक गोली का जवाब दस गोलियों से दिया जाएगा। इस तरीके के, इस तरीके से सख्ती दिखाई गई, जवाब दिया गया। और चूंकि राजनाथ सिंह को अब जब रक्षा मंत्रा रक्षा मंत्रालय दिया गया है और अमित शाह गृह मंत्री के तौर पर उनकी जगह आ गए हैं, तो आपको लगता है कि एक तरीके से ये मैसेज भी ज़्यादा हार्ड देने की कोशिश है कि एक ऐसे व्यक्ति को लाया गया है जो वहाँ गया पाकिस्तान में, दक्षेस की मीटिंग में गया और जिस तरीके से वो वहाँ पर खरी खोटी सुना कर आए, बिल्कुल साफ साफ सुना कर आए, तो एक तरीके से ये संदेश है कि कोई मुरब्बत नहीं बरती जाएगी। निस्तुला।
देखिए, ये तो रिफ्लेक्शन है कि ओवरऑल गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या रही है with regard to terrorism, with regard to infiltration. तो उसमें तो कंटिन्यूटी है, उसका कोई आ, उसकी कोई दो, उसमें कोई दोहराई नहीं है। रही बात अमित शाह जी रिप्लेस कर रहे हैं, मुझे एक्चुअली प्रदीप जी की बात सही लगी। इसमें ये एक मंत्रालय है होम मिनिस्ट्री, जहाँ political management is also extremely important. और जो कश्मीर का अनफिनिश्ड एजेंडा है, जो बहुत सारी चीज़ें करनी वहाँ बाकी हैं और वहाँ स्थिति को संभालना भी बहुत ज़रूरी है। तो इट इज़ बीइंग होप्ड कि अमित शाह जी अपनी जो एक एक्यूमन है political management and to manage things properly, उसको कर पाएंगे वहाँ पे।
जी, तो मतलब कुल मिला के आपको लगता है कि सुरक्षा के स्तर पर जिस तरीके से चाहे सीआरपीएफ हो चाहे सेना हो, सबने बहुत ठीक तरीके से काम किया पूरे
नहीं देखिए, नहीं नहीं आप
नहीं, मैं सवाल पूरा कर लेता हूँ निस्तुला, मैं पूछ
नहीं, मैं ये नहीं, मैं आपके स्पेसिफिक, हाँ।
नहीं, मैं कह रहा हूं कि उसने अपना ठीक से काम किया, लेकिन जो पॉलिटिकल जो मैनेजमेंट था वो चाहे किसी भी कारणों से कोशिश की गई, पीडीपी के साथ सरकार बनी, सब कुछ हुआ, और अमित शाह की क्वालिटी है कि वो जहां पर भी जाते हैं तमाम तरीके से कुछ भी हो, प्रबंधन में बहुत कुशल माने जाते हैं। और Uttar Pradesh जिस तरीके का 2014 के नतीजे सबके सामने हैं, 2019 के भी नतीजे अध्यक्ष के तौर पर भी सामने हैं, तो अब उनकी अपनी उन क्षमताओं का वो वहाँ पर उपयोग करेंगे। और राजनाथ सिंह को जिस तरीके से उन्होंने अपनी एक छवि बनाई एक सख्त प्रशासक की और ईंट का जवाब पत्थर से देने की, तो एक तरीके से ये संतुलन साधा गया उनको रक्षा मंत्रालय भेजकर और अमित शाह से जो पूरे आंतरिक, चूंकि वो राजनीतिक मंत्रालय भी है गृह मंत्रालय, तो एक तरीके से नरेंद्र मोदी के साथ अध्यक्ष के तौर पर जिस तरीके से वो कंधे से कंधा मिलाकर प्रशासन चलाते रहे, वो अब भी करते रहेंगे।
ये actually it's a question of trust. देखिए, प्रोटोकॉल के हिसाब से होम मिनिस्टर जो है, होम मिनिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट होती है, second only to the prime minister's office,
जी। ji.
And वो नंबर टू की मंत्रालय मानी जाती है आ, हमारे प्रोटोकॉल शीट के हिसाब से। पर राजनाथ जी ज़्यादा सीनियर हैं, पूर्व मुख्यमंत्री वगैरह रह चुके हैं और पिछली सरकार में नंबर दो थे, तो जो सीटिंग थी स्वेयरिंग इन सेरेमनी में, तो वो नरेंद्र मोदी जी के बगल में बैठे हुए थे। बट अगर आप ट्रस्ट की बात करें और जो एक मंत्रालय है जो जिसको इंस्ट्रूमेंटलिटी और जिसको इंस्ट्रूमेंटली यूज़ करना होता है, वो होम मिनिस्ट्री होती है for a for a government, तो वो होम मिनिस्ट्री ही होती है।
जी।
तो अगर उसमें एक ऐसे व्यक्ति को रखा गया है जो अमित शाह जी हैं, तो it reflects the position of trust that he enjoys with the Prime Minister of India.
नहीं, ठीक है निस्तुला, देखिए जहां तक प्रोटोकॉल की बात है तो मुझे लगता है कि ji जी बिल्कुल, देखिए जो प्रोटोकॉल की जो यहाँ तक बात है तो सीसीएस के जो मंत्रालय हैं वो सबसे ऊपर माने जाते हैं, तो उसमें तो निर्मला सीतारमन उस तरीके से कहीं आती भी नहीं, जो शपथ का जो क्रम था वो भी नहीं आता है।
That is the angle of this appointment.
और आपको याद होगा यूपीए की सरकार में रक्षा मंत्री प्रणब मुखर्जी होते थे, वित्त मंत्री होते थे प्रणब मुखर्जी, लेकिन नंबर टू वही होते थे मनमोहन सिंह के बाद में। इवन शरद पवार भी जब उनके साथ थे तो वो नंबर तीन पे रखे गए थे, एक बार विवाद भी हुआ था। और इसी तरीके से जब बाद में जब वो प्रधानमंत्री वो राष्ट्रपति बन गए तो ए के एंटनी को नंबर दो का दर्जा दिया गया था। तो सीसीएस की जो सीसीएस के जो पद हैं वो तो लगभग समान होते, तो यहाँ पर कोई क्वेश्चन नहीं है।
हाँ, सो मैं यही कह रही हूँ, नहीं नहीं, मैं यही कह रही हूँ कि हाँ, ये कह रही हूँ कि कि जो ये जो अपॉइंटमेंट हुई है ये पोजीशन ऑफ ट्रस्ट है।
जी।
प्रधानमंत्री कई चीज़ें ऐसी करना चाहते हैं होम मंत्रालय द्वारा, उनको लगता है कि अमित शाह जी जिस तरीके से उन्होंने संतुलन साध कर पार्टी और गवर्नमेंट चलाई थी पिछले पाँच साल, हो सकता है इनके थ्रू ये सारे काम वो कर पाएंगे।
ठीक है निस्तुला, मैं शलभ मणि जी के पास जाता हूँ। शलभ जी, मेनका गांधी, वरुण गांधी, गांधी परिवार के दो चिराग आपके यहाँ भी थे। आखिर चुनाव जीतने के बाद ऐसा क्या हुआ कि मंत्रिमंडल में उनको जगह नहीं मिली, वो टिमटिमा कर रह गए, संसद बनकर रह गए और एक को भी मंत्री नहीं बनाया। तो मतलब गांधी को, गांधी परिवार को आपने हरा दिया उसके वेस्टर्न में, तो अब उनकी भूमिका खत्म, क्या माना जाए?
नहीं rajkishor जी, देखिए, सरकार और संगठन दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण है। किसी की जिम्मेदारी सरकार की होती है, किसी की जिम्मेदारी संगठन में होती है और निश्चित तौर पे जो पार्टी का नेतृत्व है, पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है, उसने ज़रूर कोई ना कोई भूमिका सबके लिए सोच रखी है। आप सिर्फ इस बात से कोई आकलन नहीं लगा सकते या कोई सवाल नहीं उठा सकते कि किसको मिनिस्टर बनाया गया, किसको शपथ दिलाई गई, किसको नहीं दिलाई गई। बहुत से ऐसे लोग, अभी आपने महेंद्र नाथ पांडे जी का भी आपने जिक्र किया, जब Uttar Pradesh में लगा कि उनकी ज़रूरत है, संगठन को उनकी ज़रूरत है, कार्यकर्ताओं को उनकी ज़रूरत है, तो आदरणीय महेंद्र नाथ पांडे जी को यहाँ लाया गया। अभी क्या है कि अब सरकार बन रही है तो सरकार को लगता है कि वहाँ पर उनकी ज़रूरत है तो वहाँ ले जाया गया। तो किसी एक शपथ ग्रहण से या किसी को मंत्री बनाया गया, शपथ दिलाई गई, नहीं दिलाई गई, इस तरह का मुझे लगता है अनुमान लगाना बहुत उचित नहीं होगा। और निश्चित तौर पर सरकार और संगठन दोनों हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने संगठन में काम किया, उसके बाद आप देखिए ये जो जनमत मिला है, जो जनादेश मिला है मिला है। तो निश्चित तौर पर प्रधानमंत्री जी ने, हमारे जो पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने कुछ ना कुछ ज़रूर सोचा होगा और इसीलिए आपके सामने, और ये जो टीम है बहुत शानदार टीम है, आप देखिए हर तरफ इसकी प्रशंसा हो रही है, जोश से भरी हुई टीम है, ऊर्जा से भरी हुई टीम है। जनता का जो जनादेश मिला है उसको हम निश्चित तौर पे मानते हैं कि हमको कसौटियों पर खरा उतरना होगा। तो प्रधानमंत्री जी ने एक टीम बनाई है, उस टीम को लेकर मुझे लगता है कि विश्वास करना चाहिए सबको। और निश्चित तौर पे जो परफॉर्मेंस लेवल पाँच साल में रहा है, पिछले पाँच साल में 2014 से लेकर 2019 तक का, आपको आगे भी और तेज़ रफ्तार से और बेहतर रफ्तार से चीज़ें होती हुई नजर आएंगी।
नहीं शलभ मणि जी, देखिए जहां तक विश्वास की बात है तो विश्वास तो एक बात कही गई थी नतीजों के बाद में, ये कहा गया था कि संसद जो है प्रधानमंत्री चुनते हैं, लेकिन यहाँ प्रधानमंत्री ने सारे संसद चुनवा दिए। ये तो स्पष्ट है, नरेंद्र मोदी के नाम पे चुनाव लड़ा गया, जीत भी लिया गया, तो जनता का विश्वास तो उनके ऊपर था ही, उनको प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट दिया गया, प्रत्याशी गौड़ हो गया। तो यहाँ तो आपकी बात ठीक है। rajkishor जी, मैं फिर आपके पास आऊंगा एक बार फिर से, मैं निशंक पर ही चर्चा करना चाहूंगा और खासतौर से एचआरडी पर, और उसके बाद मैं राज्यवर्धन सिंह राठौर पर भी चर्चा करना चाहूंगा। ये दो मसले हैं मेरे सामने। एक तो पहली बात तो ये है कि पाठ्यक्रमों में जो बदलाव की जो बात थी उस पर शायद कुछ काम करने की चर्चा हम लोग सिब्बल के समय में भी सुनते रहे, सबके समय में भी सुनते रहे। और एक बात थी जो आपने कही कि डॉक्टर जोशी के समय में, क्योंकि डॉक्टर जोशी संघ से आए हुए थे, उनकी एक वैचारिक पृष्ठभूमि थी और उन्होंने उसको शिक्षा नीति में लागू किया, वो दिखाई भी पड़ी। लेकिन उसके बाद जब दोबारा राजग टू बनी तो पहले स्मृति ईरानी बनी, काफी विवाद हुए, उनको वहां से जाना पड़ा। फिर उसके बाद प्रकाश जावड़ेकर आए, उनसे भी बहुत ज़्यादा संतुष्टि कम से कम नहीं थी, विवादों से तो बचे रहे, लेकिन जो शिक्षा को लेकर जो बदलाव की बात थी, पाठ्यक्रम बदलने की बात थी, वैसा कुछ नहीं हुआ। तो आपको लगता है कि निशंक, चूंकि वैचारिक पृष्ठभूमि पे तो उनकी किसी को शक नहीं है, क्षमता अब देखने की बारी है, अनुभव आप कह चुके हैं उनका बहुत ज़्यादा है, तो वो वाकई इसमें सफल होंगे? जो डॉक्टर जोशी का अधूरा काम था निशंक में, वो क्षमताएं आप देखते हैं, वो भी डॉक्टर निशंक हैं, वो पूरा करने की उनमें आप संभावनाएं देखते हैं?
पूरी तरह से दिखती है। और आप जानते हैं कि इस देश में दो तरीके की सरकारें रहती हैं, रहती रही हैं, एक congress और एक bjp, दोनों के एजेंडे अलग हैं।
जी।
पिछली सरकार में आप जिस बात को खुद इंडिकेट कर रहे हैं कि स्मृति ईरानी के समय में कंट्रोवर्सी ज़्यादा हुई और ये प्रकाश जावड़ेकर आए तो भी उस एजेंडे पर काम नहीं हुआ जिस पे bjp और संघ पर संघ परोक्ष रूप से bjp सामने रहती है, काम करते हैं। मुझे लगता है कि इस बार इस सब्जेक्ट पर ज़रूर काम होगा, सीरियसली काम होगा और उसमें कोई कोताही नहीं होगी। और अभी से कुछ न कुछ उसका एक इन लोगों ने खाका भी तैयार किया होगा कि एजुकेशन सेक्टर में अब मुझे क्या करना है। ऐसा मुझे इसलिए लगता है क्योंकि जिस तरीके की जीत bjp की अब की बार हुई है, तीन सौ तिरपन तक अपने अलायंस के साथ पहुंच गए हैं, इसीलिए प्रधानमंत्री जो कुछ भी कर रहे हैं थोड़ा वो सख्त तरीके से कर रहे हैं, ठोस तरीके से कर रहे हैं।
जी।
मसलन Uttar Pradesh में अनुप्रिया पटेल मंत्री नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है तो नहीं है।
जी।
या बिहार में नीतीश कुमार की पार्टी मंत्री नहीं है, तो प्रधानमंत्री जी को जो करना है, मुझे लगता है पिछली सरकार में जो एजेंडे जिस तरीके से थोड़ा लूज भी रह गए होंगे, अब की बार और सख्त तरीके से होगा। और हमें गृह मंत्री बनाने में अमित शाह जी को उसमें भी वही इंडिकेशन दिखता है कि अब मुझे कुछ नए तरीके से इस पाँच साल में करना है जिसका कुछ दूरगामी हो परिणाम की हम bjp सरकार में थी और हम ये ये एजेंडे कर पाए ज़्यादा बेहतर ढंग से, मुझे ऐसा लगता है।
जी। चलिए प्रदीप जी, जो बात rajkishor जी कह रहे हैं कि अमित शाह, आपको क्या लगता है कि कौन सी वो पाँच साल में पिछले चीजें अधूरी रह गई थी, खासतौर से राजनीतिक तौर पे? देखिए, सुरक्षा के मोर्चे पे तो जो कदम उठाए जाने थे वो उठाई गए सरकार से और सख्त से सख्त उठाए गए, चाहे वो सीमा पार हो चाहे सीमा के अंदर हो। ये सफलता है कि भले ही कश्मीर में कैजुअलिटी बहुत बड़ी जवानों की, लेकिन पूरे देश में कहीं बम धमाके नहीं हुए, ये भी एक सच्चाई है। लेकिन राजनीतिक तौर पे क्या गृह मंत्रालय की कुछ चीजें बची थी? क्या rajkishor जी आप कुछ कहना चाहते हैं इस पे? जी।
हाँ, मैं कुछ कहना चाहता हूँ। मेरे दिमाग में एक बात ये भी आती है, जिस दिन रिजल्ट आया था उसी दिन हम तो आपके साथ थे भी, शाम को मेरी किसी से बात हो रही थी, मैंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि इस बार गृह मंत्री अमित शाह जी होंगे।
जी। जी। जी।
अगले दिन सवेरे फिर कुछ पॉलिटिशियन से मेरी बात हो रही थी, उसमें भी मैंने ये चीज़ जाहिर की थी, मुझे ऐसा लग रहा था।
हम्म।
उसके पीछे मेरे मन में ये बात आ रही थी कि जब ये लोग गुजरात में नरेंद्र मोदी जी चीफ मिनिस्टर थे, अमित शाह उनके गृह मंत्री थे, और जिस ट्यूनिंग के साथ इन्होंने वहाँ काम किया था, जो करना चाहते थे, मुझे लगता था कि अब इस बार की जीत के बाद इस एजेंडे को ज़रूर वो लोग आगे बढ़ाएंगे कि हमें, हम प्रधानमंत्री और ये गृह मंत्री, जिस पे निस्तुला हब्बर जी अभी कह रही थी कि ये ट्यूनिंग क्या होती है, तो मुझे अंदर से था और मुझे लगता है कि उस चीज़ को पूरा करने के लिए इस राजनाथ सिंह में कोई कमी नहीं थी, लेकिन ज़्यादा ट्रस्ट वाली बात अभी निस्तुला जी ने कही थी, मुझे लगता है कि वो बात ज़्यादा बड़ी है, हम दोनों लोग मिलकर तय करेंगे कि आगे क्या करना है और उस एजेंडे पर आगे बढ़ेंगे, मुझे ऐसा लगता है।
जी। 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 चलिए ठीक है।
इसलिए अमित शाह जी का और नरेंद्र मोदी जी की टीम, गृह मंत्री और प्रधानमंत्री का एक होना और अध्यक्ष के रूप में उन्होंने अपना काम पूरा कर ही दिया है।
जी।
ठीक है। प्रदीप जी, यही सवाल मैं आपसे जो चर्चा कर रहा था, पूछ रहा था कि आखिर ऐसा कौन सा काम है कि जो राजनाथ सिंह नहीं कर पाए और अमित शाह में पूरी संभावनाएं देखी जा रही हैं कि वो कर लेंगे राजनीतिक तौर पे। जैसे कश्मीर समस्या की जो बात हो गई सो हो गई, इसके अलावा क्या चूंकि bjp अध्यक्ष के तौर पे भी वो उतने ही प्रभावी थे शायद जितना कोई मंत्री प्रभावी नहीं था, अब सरकार में आकर ऐसा क्या बदल जाएगा? और दूसरी बात है कि ये गुजरात मॉडल पूरी तरीके से रेप्लिकेट होगा इस बार केंद्र में।
एक तो नॉर्थ ईस्ट जो है, उत्तर पूर्व का क्षेत्र, उसमें नागरिकता को लेकर के सारी चीज़ें बीच में छूट गई थी क्योंकि समय का अभाव था, चुनाव सिर पे आ गए थे।
जी।
अब वहाँ भाजपा को बहुत सारे क्षेत्रीय सहयोगी दल मिल गए हैं, उनसे मिलकर के भाजपा congress को मात देने में सफल हुई है उत्तर पूर्व में।
जी।
तो अब दोहरा काम है, उसी से यह पेचीदा भी हुआ है।
जी।
एक तरफ भाजपा के लिए आवश्यक है कि उन छोटे दलों को, क्षेत्रीय दलों को अपने साथ जोड़े रखे, जिनके साथ, जिनके सहयोग के साथ उन्होंने, भाजपा ने congress को पराजित किया है।
जी।
और दूसरी तरफ उनकी अपनी संवेदनशीलता है, वो जो उनके अपने हित हैं, वो सबसे बड़ा उनके मन में भय रहता है कि चूंकि वहाँ के राज्यों की जो जनसंख्या है वो बड़ी कम है, उनको लगता है कि बाहर से बहुत बड़ी संख्या में अगर आ, लोग शरण ले लेंगे आकर के, तो उनकी जो विशिष्ट पहचान है उसके लिए संकट पैदा हो जाएगा।
जी। जी।
अब इसके बीच में संतुलन बैठाना है कि आपको कुछ जो जिन लोगों को भारत ने शरण दी है, जो राजनैतिक और धार्मिक अत्याचार के शिकार हुए हैं लोग, उनको बसाने की चुनौती है।
हम्म।
एक तो उनका ध्यान रखना है और दूसरी तरफ जो क्षेत्रीय दल हैं, जो छोटे-छोटे राज्य हैं वहाँ, वो भयभीत नहीं हो उनके आने से।
जी। हम्म।
तो उसके लिए ये जटिल काम है। इसके लिए अमित शाह जी की जो कार्यक्षमता है, उनका जैसा स्वभाव है और जैसा निर्णायक उनका हमेशा रवैया रहता है, उससे एक तो उत्तर पूर्व सधेगा।
जी। बिल्कुल।
दूसरा, अब राजनीतिक चुनौतियां और जगह भी हैं, जैसे पश्चिमी बंगाल है, वहाँ ममता बनर्जी के साथ भाजपा के संबंध काफ़ी बिगड़ गए हैं, वहाँ हिंसा हुई है चुनाव के दौरान और अभी भी दोनों पक्षों के बीच में तनाव बना हुआ है।
जी। जी। बिल्कुल।
परिणाम आने के बाद भले ही कुछ देर के लिए घटनाक्रम के ऊपर विराम लग गया हो, लेकिन वो संघर्ष एक दूसरे के साथ मुझे लगता है वो जोर पकड़ेगा, वो चुनौती है सामने। फिर ऐसा अंदेशा है, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
बिल्कुल। नहीं नहीं, बिल्कुल।
आ, फिर आ, ऐसा माना जा रहा है कि कर्नाटक, राजस्थान और मध्य प्रदेश की जो राज्यों की सरकारें हैं, कर्नाटक में मिली जुली सरकार है congress और जनता दल एस की, और फिर मध्य प्रदेश में शासन है congress का और दलों के थोड़े सहयोग के साथ।
जी। जी।
इसी तरह की, की व्यवस्था राजस्थान में है। तो ऐसा माना जा रहा है कि ये तीने तीनों सरकारें जो हैं इनके लिए खतरा है और वो निकट भविष्य में गिरेंगी।
जी। बिल्कुल।
उस समय गृह मंत्रालय जो है उसकी भूमिका महत्वपूर्ण रहेगी। तो अमित शाह जी का विशिष्ट अनुभव मुझे लगता है वहाँ भाजपा के लिए काफ़ी उपयोगी रहेगा।
जी निस्तुला, चूंकि जो बात आप कह रही थी, प्रदीप जी ने भी वही बात कही है कि किस तरीके से जो एक उनकी निर्णायक क्षमता है, वो निर्णायक नेतृत्व है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कुशल संगठन करता है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वरद हस्त या विश्वास जैसा उनके साथ में है, वैसा शायद किसी के साथ नहीं। वैसी ट्यूनिंग जो बात आप कह रही थी उसी को बढ़ाते हुए मैं कह रहा, चूंकि ये राजनीतिक मसले जिसकी मैं चर्चा कर रहा था, प्रदीप जी ने वो छेड़ दिया है कि कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये ऐसे राज्य हैं, और पश्चिम बंगाल में भी जिस तरीके के हालात बन रहे हैं आप देख रही हैं, यहाँ पर अमित शाह जब गृह मंत्री होंगे तो विपक्ष खास तौर से, मतलब निश्चित तौर पे संविधान अपना काम करेगा, लेकिन राजनीतिक जो एक इच्छा शक्ति होती है और एक जो राजनीतिक प्रबंधन होता है वो गृह मंत्री के तौर पे उनका बहुत ज्यादा काम आने वाला है, क्योंकि अभी भी राष्ट्रीय अध्यक्ष तो वो हैं जब तक कोई बना नहीं है। और ये भी चर्चा चल रही है कि शायद कोई कार्यकारी अध्यक्ष बन जाए और राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद भी उनके पास रह सकता है। नेस्तुला।
हाँ, ये सारी बातें ठीक हैं, लेकिन मैं एक और चीज़ पर आपका ध्यान आकर्षण करना चाहूँगी। आपने शिक्षा के बारे में कहा, लेकिन एक्चुअली जो बात प्रधानमंत्री खुद ने फ्लैग की थी, जो उनकी इस नई गवर्नमेंट में इम्पोर्टेंट रहेगा, वो होगा drinking water supply to every household, वो जल शक्ति।
जी जी।
तो उसमें गजेंद्र शेखावत जी को अच्छी प्रमोशन दी गई है इस बार, कैबिनेट में एंटर किए हैं वो। और ये मंत्रालय जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है इस गवर्नमेंट का सोशल वेलफेयर स्कीम्स के अंदर, उसमें उनको जिम्मेदारी दी गई है।
जी।
रही बात अमित शाह जी की, ये सारी बातें मैंने जैसे बताया ट्रस्ट से शुरू होती हैं।
जी।
ट्रस्ट, जो, जो प्रधानमंत्री का ट्रस्ट है अमित शाह जी पे और पॉलिटिकल मैनेजमेंट पे जो मास्टरी है उनकी, उसको आप दोनों ही तरीके से ले सकते हैं। तो अगर मैं मुख्यमंत्री हूँ मध्य प्रदेश या राजस्थान या कर्नाटक का, तो अपने एमएलएज की सुरक्षा, अपने एमएलएज को साथ में अपने रखने के लिए वो बंदोबस्त मैं जल्दी ही कर लूँ तो मेरे लिए अच्छा रहेगा।
<laughs> जी, तो कुल मिला के शलभ मणि जी, जो बात प्रदीप जी ने कही थी, नेस्तुला ने उसको थोड़ा और खुलकर आगे बढ़ाया है। तो कुल मिला के कुछ राज्यों में आपकी सरकारें बढ़ सकती हैं, अमित शाह की जो संगठन क्षमता है और नतीजे आपके सामने आ सकते हैं, तो कुछ भारत के मैप पे अब भगवा रंग थोड़ा सा ज्यादा और बढ़ा हुआ दिखाई पड़ेगा आने वाले दिनों में।
नहीं नहीं देखिए
नहीं, एक इवेंट्स का एक rajkishor, एक इवेंट्स का मोमेंटम होता है।
rajkishor जी,
जी जी
rajkishor जी पूरे
जी शलभ बोलिए।
जी
जी
rajkishor जी पूरे देश के चुनाव हुए, आम चुनाव, और आपने देखा किस तरह के रुझान सामने आए। तो ऐसे में अगर मध्य प्रदेश, कर्नाटका या किसी और राज्य में अगर जनता का रुझान होगा और जो विधायक हैं उनको कहीं जाना होगा तो उनको भला कौन रोक सकता है। हम तो इतना जानते हैं कि अमित शाह जी को जब से गृह मंत्रालय मिला है, बहुत से जगहों पे सोशल मीडिया पे भी चलना शुरू हो गया है कि जो कश्मीर के पत्थरबाज हैं उन्होंने नया ठिकाना ढूंढना शुरू कर दिया है। जो आतंकवादियों के पैरोकार हैं उनको जो संरक्षण देते हैं उनके उनको लग रहा है कि उनकी दुकान अब उजड़ने वाली है। और तमाम जो ऐसे लोग हैं जो रोहिंग्याज की शक्ल में भारत में आके घुसपैठ किए हैं, जिनको लेकर अमित शाह जी ने, आपको याद है कि चुनाव के दरमियान भी ये कहा था कि उसको लेकर एक विवाद भी खड़ा करने का प्रयास हुआ था कि उनको हम बाहर निकालेंगे।
जी जी
तो मुझे लगता है निश्चित तौर पर देश की सुरक्षा को लेकर कोई समझौता नहीं होगा। और rajkishor जी, इतनी बढ़िया बहस में मुझे लगता है थोड़ी चर्चा सारंगी जी को लेकर भी होनी चाहिए कि कैसी पृष्ठभूमि से आते हैं, कैसी उनकी जो है, जो उनका पृष्ठभूमि रही है, कैसी रही है।
बिल्कुल।
और प्रधानमंत्री जी ने उन, उन जैसे सामान्य व्यक्ति पर भी भरोसा जताया है।
नहीं, बिल्कुल, जो आपने कहा उनको उड़ीसा का नरेंद्र मोदी कहा जाता था, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन मैं उसी सवाल पे फिर से आपसे स्टिक करूँगा, उससे आप कन्नी काट गए कि आखिर आपको लगता है कि अब भारत का जो मानचित्र है उसमें जल्द ही थोड़ा भगवा रंग और गहराएगा राज्यों के लिहाज से?
नहीं, मैंने rajkishor, rajkishor जी मैंने कहा ना कि देखिए पूरे देश के आम चुनाव हुए हैं, जल्द ही हुए हैं, और जिस तरह का रुझान आया है जनता का, आपने देखिए तमाम राज्यों में, जिन राज्यों में हमारे हमने सरकारें खो दी थी बहुत थोड़े से मार्जिन से, वहां पर भी देखिए जनता का रुझान क्या है।
जी
तो ऐसे में अगर विधायकों को लगता है कि नहीं, जनता चाहती है कि नहीं उनको कहीं कहीं जाना चाहिए या कुछ बदलाव करना चाहिए, तो ये तो जनता जनार्दन को तय करना है और जनता जनार्दन ही तय करेगी। अभी आने वाले वक्त में क्या क्या होगा बहुत ही कल्पित सवाल होगा जी कहना, लेकिन निश्चित तौर पर हम ये मानते हैं कि बहुत शानदार टीम प्रधानमंत्री जी ने बनाई है, बहुत शानदार जोश से लबरेज पूरी टीम है और ये डिलीवर करेगी, देश को इसका फायदा मिलेगा।
rajkishor जी, तो जनता जनार्दन उसको और ज्यादा मुखर स्वर, मतलब उसका जो शंख जल्दी बजने वाला है, कुछ राज्यों में जो बात कुछ इशारों में शलभ मणि जी ने कह दिया है कि लोकसभा के नतीजे विधानसभा चुनाव की तुलना में बहुत स्पष्ट आए हैं।
जी।
तो जो सवाल मैं उनसे पूछ रहा था, आपको लग रहा है कि मानचित्र में भगवा रंग थोड़ा और गहराने जा रहा है अगले कुछ दिनों में?
जो निस्तुला जी ने कहा था जिस रूप में साफ साफ, उसी बात को शलभमणि जी ने थोड़ा घुमा के कह दिया।
और उसी बात से वो सहमत हैं परोक्ष रूप से। और आप भी पत्रकार होने के नाते चीज़ों को जान रहे हैं, हर कोई जान रहा है कि अगला रूट क्या होगा।
जी। जी।
तो पॉलिटिकल पंडित जितने भी हैं उन्हें दिखाई पड़ रहा है दीवार पर लिखी इबारत।
हम्म।
प्रदीप जी ने कहा, निस्तुला जी ने कहा, और खुद शलभमणि जी भी परो थोड़ा संभाल के कह रहे हैं, पार्टी की जिम्मेदारी उसके नाते कि कैसे खुल के कह दें चैनल पर।
जी।
तो वो तो दिखाई पड़ रहा है और वहाँ पहुँचना मुझे लगता है लाजमी है कहीं किसी किसी रूप में।
चलिए प्रदीप जी, आखिरी में फिर मतलब मैं इधर आता हूँ और ये जो चर्चा हम लोग चल रहे चल रही थी, देखिए रक्षा सुरक्षा के मामले में जो बात स्पष्ट है कि मोदी सरकार की नीति बहुत स्पष्ट है, उस पर नो कंप्रोमाइज, और सीमा के अंदर ही नहीं सीमा के बाहर भी जिस तरीके का साहस दिखाना चाहिए था और जो पहले परंपरा नहीं थी उनको तोड़कर सीमा भी पार की गई, तो सुरक्षा के लिए किसी सीमा का पालन नहीं किया जाएगा, किसी भी सीमा तक सरकार जाएगी, ये तो स्पष्ट है। लेकिन जो आंतरिक सुरक्षा का जो मसला था, आंतरिक सुरक्षा के साथ साथ में जो ये आंतरिक राजनीतिक मसले हैं, आपको लगता है कि जल्द ही इसका असर मतलब भारत के मानचित्र पर दिखाई पड़ेगा? घूम फिर के मैं उसी सवाल पर आ रहा हूँ।
देखिए, जितना प्रचंड समर्थन मिलता है जनता का, उतनी अपेक्षाएँ लोगों की बढ़ती हैं। केवल जनता की ही नहीं, जो दल के कार्यकर्ता हैं, जो समर्थक हैं, उनकी भी बढ़ती हैं।
जी।
तो इसी तरीके का दायित्व अब भाजपा के ऊपर आ गया है। अब बहुत सारे विषय थे जो जटिल थे, लेकिन उनको ये कह के टाला गया अतीत में कि अभी पर्याप्त समर्थन नहीं है हमारे पास संसद में, इसलिए ये नहीं हो सकते। या फिर ये भी होता है कि पहली सरकार आती है तो आपके सामने बहुत बड़ा काम रहता है।
देखिए, मैं बीच में आपको रोक रहा हूं। देखिए, हम लोग चर्चा कर रहे हैं तो पहला जो कैबिनेट मोदी सरकार का जो पहला फैसला है, शहीदों के बच्चों की स्कॉलरशिप बढ़ गई है। चुनाव खत्म हो गया, लड़कों को अब पच्चीस सौ रुपए की छात्रवृत्ति मिलेगी, तो कुल मिला के मोदी सरकार की और लड़कियों को तीन हजार की छात्रवृत्ति मिलेगी। आप साफ साफ देख रहे हैं कि जो मोदी सरकार का जो पहला फैसला था, राष्ट्रवाद के नाम पर चुनाव में उतरी मोदी सरकार, जिस तरीके से जनता ने भरपूर समर्थन दिया मोदी को, तो पहला जो पहला मोदी सरकार की कैबिनेट का फैसला है वो शहीदों के परिवारों को और शहीदों का सम्मान एक तरीके से, लड़कियों को तीन हजार रुपए की छात्रवृत्ति और लड़कों को ढाई हजार रुपए की छात्रवृत्ति, तो शहीदों के परिवारों के साथ साथ इस बात का भी ध्यान रखा गया क्योंकि महिला सशक्तिकरण, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, इन सारी चीज़ों को देखते हुए और लड़कियों को ज़्यादा तरजीह भी लड़कों पर दी गई है। ये मोदी सरकार का पहला बड़ा फैसला है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और कुल मिला के चुनाव भले खत्म हो गया हो, कल ही शपथ ग्रहण हुआ है और आज ही modi cabinet की बैठक होती है और उसके बाद इस तरीके का फैसला हो जाता है, तो साफ है कि उत्सव मनाने का वक्त नहीं है। उत्सव तो उत्सव मन, देखिए, उत्सव मनाने का वक्त नहीं है, जो उत्सव था वो हो गया और इसके बाद जीत का उत्साह भी मना लिया गया, लेकिन अब काम करिए। मोदी सरकार का साफ-साफ फैसला है और मैं आप सभी अतिथियों का बहुत-बहुत धन्यवाद अदा करता हूं इस चर्चा में जुड़ने के लिए। और ये कह सकता हूं आखिर में कि मंत्री बनाना और मंत्रा-, मंत्रालय बांटना प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार होता है। पीएम मोदी खुद जितने तेज तर्रार और एक्शन मोड में रहने वाले हैं, वैसा ही मंत्रिमंडल भी उन्होंने बताया है। ऐसा हमारे सारे पैनलिस्ट इस बात से समर्थ, इस बात के समर्थन में है। मोदी अब अमित शाह के गुजरात के गृह मंत्री के दौर का अनुभव पूरे देश में देखना चाहते हैं। वैसे भी सरकार को लेकर गुजरात मॉडल हमेशा से चर्चित रहा है। वहीं कश्मीर को लेकर किए राजनाथ के कामकाज को वो रक्षा मंत्री के तौर पर पाकिस्तान से निपटने के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं। अनुभवी राजनयिक जयशंकर को विदेश मंत्री बनाकर भी मोदी ने एक बड़ा संदेश दिया है। कुछ पुराने चेहरों को हटाकर मोदी नए तेज तरार मंत्री लाए हैं। शिक्षा को लेकर मोदी इस बार देश को नए मकाम पर पहुंचना चाहते हैं। ऐसे में उम्मीद की जा सकती है कि मोदी की यह दूसरी पारी पिछली पारी से ज्यादा एक्शन पैक हो सकती है। तो आपने देखा, और लगातार एक बात कही जा सकती है कि मोदी ने शपथ लेने के बाद जिस तरीके से पहला फैसला लिया है, इससे स्पष्ट है कि क्या मोमेंटस इस सरकार का होने वाला है। और मंत्रियों के लिए सिर्फ लाल बत्ती तो पहले ही जा चुकी है उनकी, और ये बहुत ज़्यादा ऐश्वर्य और विलासिता का समय नहीं मिलने वाला है, उनको परफॉर्म करना पड़ेगा। ये बिल्कुल स्पष्ट संदेश है। और लगातार आप देखते रहिए राजनीति, खबर आपकी, जुबान आपकी।
राहुल गांधी अपने के हमको कह रहे हैं।